नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हां दोस्तों, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जी ने भर्ती का नगरीय निकाय विभाग में आदेश दिया है और ये आदेश जो है वो निकल भी चुका है। क्या है ये आदेश, सब पूरी जानकारी देंगे। साथ में ADEO, ABEO और हॉस्टल वार्डन भर्ती के संबंध में हम अब जो है चर्चा करेंगे। तो आप लोग जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बिना किसी तरीके के वीडियो को स्टार्ट करें, जल्दी से चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण सवाल है आप लोगों का कि सर आ, सबसे पहले कि सर बिजली विभाग का रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है। पहला क्वेश्चन बहुत सारे लोगों का यही था। दूसरा क्वेश्चन बहुत सारे का ये था कि सर हॉस्टल वार्डन भर्ती पहले आएगी कि ADEO भर्ती पहले आएगी। और तीसरा था कि सर VYAPAM में जो रुका हुआ रिजल्ट है वन विकास निगम का वो कब आएगा। ये तीनों बहुत सारे बहुत बार ये क्वेश्चन पूछे गए। तो देखिए, सबसे पहला जो मैंने आप सभी को बिजली विभाग के संबंध में बता दिया है कि वहाँ जो है टेक्निकल इशू के चलते जो है वहाँ पे अभी रिजल्ट अपलोड नहीं हुआ है। जैसा कि मैंने आप सभी को कहा है कि 30 अप्रैल जो है वहाँ पे डेट बताई गई है कि 30 अप्रैल तक आएगा, ऐसा करके 30 अप्रैल के पहले तक। पर इसका ये मतलब नहीं कि 30 अप्रैल के पहले नहीं आ सकते, 30 अप्रैल के बाद नहीं आता। देखिए, ऐसी बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें रहती है जो कि वहाँ पे चलती रहती है। और यहाँ पे देखने वाली ये बात है कि 3 से 4 महीने हो गए, बिजली विभाग का रिज़ल्ट अभी नहीं आया है। बहुत से अभ्यर्थी जो है अलग-अलग स्ट्रीम वाले जो है, चाहे वो डाटा एंट्री ऑपरेटर वाले हो या जूनियर इंजीनियर वाले हो, जिनका पेपर अच्छा गया है और जिनको लगता है कि हमारा इस के में सिलेक्शन हो सकता है, तो वो खासे नाराज़ है इसमें जब रिज़ल्ट नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे उन सभी के लिए मैं यही कहूँगा कि आप एक अनुरोध पत्र लिख सकते हैं बिजली विभाग को, या आप बिजली विभाग के ऑफिस में जाके अनुरोध करिएगा कि सर हमारा जो रिज़ल्ट है वो जल्द से जल्द जारी करिएगा, ताकि हमारा जो भविष्य है वो जो है एक स्पष्टता की ओर प्रभावित हो सके। क्योंकि देखिए, आने वाले समय में बहुत सारे एग्ज़ाम हैं, साथ में मध्य प्रदेश का भी जूनियर इंजीनियर का एग्ज़ाम है। तो ऐसा चीज़ें बताइएगा कि भाई हम दूसरे एग्ज़ाम में फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप कृपया करके जल्द से जल्द रिज़ल्ट जारी करने का अनुरोध करिएगा। तो बिजली विभाग बिल्कुल आप लोगों को देरी किए बिना फटाक से जो है रिज़ल्ट दे देगा, इसमें निसंदेह है। तो आप लोगों के लिए कोई वो बड़ी बात नहीं है। मस्त आप लोग एक अनुरोध पत्र लिखिए और उस अनुरोध पत्र में हाँ बिजली विभाग से रिज़ल्ट की जो है वो अनुरोध करिए। तो फ़िलहाल ये प्रोसेस तो आप लोग करेंगे ही, पर रिज़ल्ट जो है आप सभी को यही कहूँगा कि भाई आप लोगों के सामने रिज़ल्ट जो है बहुत, देखिए सारी चीज़ें क्लियर हैं, तो इसमें देर वाली बात ही नहीं है। रिज़ल्ट जो है आएगा ही आएगा। हाँ, यहाँ पे दिक्कत उन लोगों को है जो दूसरे एग्ज़ाम पर टारगेट नहीं कर पा रहे। तो मैं उन सभी को यही कहूँगा कि नहीं भाई, आप लोगों का पेपर कितना भी अच्छा गया हो या कितनी भी बहुत सेलेक्टेड उम्मीदवार क्यों ना हो, पर आप दूसरे एग्ज़ाम पर भी फोकस ज़रूर करिएगा। जो या फिर जैसे टेक्निकल वाले तो टेक्निकल में, नॉन टेक वाले तो नॉन टेक में। ऐसा नहीं कि किसी भी एक एग्ज़ाम या किसी भी एक भर्ती को लेके बैठे रहे कि भाई वो पद आने वाला है या उस पद को हम बैठ गए लेके तो हम दूसरे इसकी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं कर रहे, तो वो भी एक प्रकार का गलत है, ठीक है। तो इसमें आप निश्चिंत रहिएगा, आप सिर्फ अपनी तैयारी पर फोकस करिए, ठीक है। साथ में दूसरा क्वेश्चन था कि सर VYAPAM में अभी तक जो RESULT है वो क्यों नहीं आ रहा है रुकी हुई भर्तियों का। बहुत सारे निगेटिव लोग फैला रहे हैं कि इसमें ऐसा हो गया है, वन विकास निगम की भर्तियों में ये हो गया है, वो हो गया है। तो देखिए ये सारी चीज़ें निगेटिव है और बहुत ही बेबुनियादी चीज़ें हैं। न ही विभाग से ऐसा कोई लेटर है, न ही कहीं भी कोई दिक्कत नहीं है। देखिए VYAPAM के पास बहुत सारे कार्य हैं और धीरे-धीरे VYAPAM जैसा कि सारा RESULT जारी कर दिया है, सिर्फ वन विकास निगम लिमिटेड का RESULT बचा है, तो उसका भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसका भी RESULT आपके समक्ष जो है जारी कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो RESULT नहीं आएगा, भाई एग्ज़ाम दिलाया गया तो उसका RESULT आना है, क्रमवार आ रहा है। जैसा जैसा VYAPAM को समय मिलता जा रहा है वो तुरंत जो है RESULT जारी कर रहा है। जैसा कि मैंने आप सभी को कहा है कि RESULT तो तय है आना, बस ये है कि जो टेक्निकल रहता है चिप्स से परमिशन मांगा जाता है कि भाई हम जो है RESULT जारी कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अभी जो पटवारी का पेपर है 24 तारीख को, उसके लिए सब एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो सर्वर है बिजी है। साथ में पीईटी वाले लोग भी अपना ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हैं, तो उसकी वजह से भी सर्वर बिजी है। तो VYAPAM क्या है अभी कोई रिस्क नहीं लेना चाहता है एटलीस्ट जो है 24 तारीख तक पटवारी के पेपर तक। इस वजह से आप लोग निश्चिंत रहिएगा, RESULT आप लोगों के समक्ष कभी भी जो है वो जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि चिप्स से परमिशन मांग लिया गया है। आप लोगों के सामने जो वन विकास निगम का लिमिटेड का जो RESULT है वो भी आपको जो है जारी कर दिया जाएगा। अब तीसरा क्वेश्चन ये था कि सर जो क्षेत्र रक्षक फॉरेस्ट गार्ड का जो भर्ती है उसका डेट कब आएगा, साथ में ऐसे ही भर्ती से संबंधित उसका भी डेट कब आएगा। तो देखिए निश्चिंत रहिएगा, सारी चीज़ें अपने समय पे होगी, क्योंकि अगले साल चुनाव है तो कहीं ना कहीं आपको रोजगार तो मिलेगा ही। आप लोग बस मेहनत करते रहिएगा, निश्चिंत रहिए, क्योंकि भाई ट्वीट भी हो चुका है कि भाई मई के दूसरे सप्ताह या अंतिम सप्ताह में आप लोगों की सारी चीज़ें होती जाएगी। तो भाई आज आपका अप्रैल ख़त्म होते आ गया है, बस आप लोगों के सामने जो टाइम टेबल है वो भी आपको कंटिन्यू देखने को मिल जाएगा। इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है, क्योंकि टाइम टेबल रेडी है, बस आपको आपके सामने प्रदर्शित करना बाकी है, आप तैयारी करिएगा, ठीक है। ये रही बात आपका तीसरा क्वेश्चन का। चौथा क्वेश्चन था कि सर हॉस्टल वार्डन भर्ती और ADEO भर्ती में कौन पहले आएगा या ABEO भर्ती पर क्या अपडेट है। तो ABEO भर्ती पर जैसा कि मैंने आप सभी को कहा है कि CGPSC में भी आपको ऐसे ऐसे पदों पर भर्ती देखने को मिलेगी जिसका आपने कभी नाम भी नहीं सुना होगा। याद रखिएगा, CGPSC में ऐसे पदों पर भर्ती होने वाली जिसका आप लोगों ने नाम नहीं सुना है कि आज तक CGPSC इस पद की भर्ती लिया है, और बहुत ही जल्द वो आप सभी के समक्ष प्रस्तुत होने वाला है।
ठीक है, तो रही बात ABEO भर्ती की, तो ABEO भर्ती की एक प्रक्रिया होती है कि भाई पहले वो वित्त विभाग के पास जाएगा, वित्त विभाग से परमिशन मिलेगा, उसके बाद पीएससी के पास आएगा, पीएससी से फिर जारी हो जाएगा। ये प्रक्रिया एक दिन में भी हो सकती है, एक साल में भी हो सकती है, चार साल में भी हो सकती है, दो महीने में भी हो सकती है। बट आप सभी के लिए वो यही कहूँगा, एक प्रोसीजर के तहत कार्य चल रहा है और बहुत ही जल्द इसके आने का जो है संभावना है, क्योंकि इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सारी चीज़ें क्लियर है। रही बात ADEO और हॉस्टल वार्डन की, तो देखिए आप सभी को यही कहूँगा कि दोनों का सिलेबस अलग-अलग है। अगर आप लोग ADEO की तैयारी करना चाहते हैं तो आप ADEO की तैयारी करिए, अगर आप हॉस्टल वार्डन, अमीन पटवारी और राजस्व निरीक्षक की तैयारी करना चाहते हैं तो आप ये तीनों का सिलेबस एक जैसे, तो आप लोग किसी एक एग्ज़ाम को टारगेट करिए। ऐसा नहीं कि आप ADEO की भी तैयारी कर रहे हैं, हॉस्टल वार्डन की भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि दोनों का सिलेबस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो आप लोगों को यही कहूँगा, दोनों मैंने आपको कई बार कहा है कि दोनों एग्ज़ाम में बड़ी मुश्किल से दो संडे या तीन संडे का गैप रहेगा, तो आप लोगों के पास समय नहीं है। करीबन दोनों को कवर करने के लिए कम से कम दो से ढाई महीने का जो है आपको समय मान बोलना चाहिए, होना चाहिए अगर आप दोनों की तैयारी करना चाहते हैं तो। क्योंकि देखिए ADEO की भर्ती में पंचायती राज का जो है वो पूछा जाता है और कहीं ना कहीं ग्रामीण विकास की योजनाओं से संबंधित चीज़ें पूछी जाती है, आजीविका के संबंध में पूछा जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है हॉस्टल वार्डन में नहीं पूछी थी। हॉस्टल वार्डन में कंप्यूटर पूछा जाता है, गणित पूछा जाता है और छत्तीसगढ़ का जीके पूछा जाता है, इंडिया का जीके पूछा जाता है, साथ में करंट अफेयर पूछा जाता है। तो ये सारी चीज़ें दोनों का जो है सिलेबस अलग-अलग है। तो आप लोग निश्चिंत रहिएगा, बिल्कुल आप लोगों के लिए दोनों वैकेंसी जो है प्रॉपर वे पे जो है वो अपने समय पे निकलेगी। तीन जुलाई तक तो VYAPAM का प्रवेश परीक्षा है। आप लोग ये, आप लोगों के पास जो नए कैंडिडेट है वो भी चौका लगा सकते हैं इस वैकेंसी के लिए। बस आप लोग अभी से तैयारी करिए, तन मन और धन से इस वैकेंसी के पीछे पड़ जाए तो ये वैकेंसी झक मार के आपके पीछे आएगी, याद रखिएगा। अब रही बात मुख्यमंत्री जी ने, आप सभी जानते हैं कि दो दिन पहले जो है नगरीय एवं प्रशासन विभाग से जो है बैठक ली थी और कल जो है संस्कृति विभाग की बैठक ली। दोनों बैठक में बेरोजगारों के लिए सुनहरा अवसर है। फिलहाल आज मैं जो बताने वाला हूँ नगरीय निकाय विभाग के संबंध में बताने वाला हूँ, इसके लिए लेटर भी जो है वो जारी कर दिया गया। तो वहाँ पे मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि भैया जो नगरीय निकाय विभाग में जो जितने भी पद खाली है उस पर भर्ती हो। इसके संबंध में जैसे कि मैंने आपको छः से सात महीना पहले बताया था कि जो खाली पद है नगरीय निकाय नगर निगम में और नगर पंचायत में, तो उसको खाली पद को मंगाया गया है प्रशासन के पास। तो वो मंगाया गया था, परंतु वो सारी चीज़ें क्या हो गई, लैप्स हो गई, नया वित्तीय वर्ष लगा। अब फिर से इस वर्ष जो है प्रारंभ में ही मंगा लिया गया है। और ये जो लेटर मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, इस लेटर में बताया गया है कि स्थानीय नगरीय निकायों में सीधी भर्ती के रिक्त पदों की श्रेणीवार जानकारी।
स्थानीय नगरीय निकायों में एक एक दो हज़ार बीस से इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक सीधी भर्ती के रिक्त पदों की श्रेणीवार जानकारी शासन द्वारा तत्काल चाही गई। कृपया आपके अंतर संभाग के अंतर्गत आने वाले सभी नगरीय निकायों में दिनांक एक एक दो हज़ार बीस से इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक सीधी भर्ती के रिक्त पदों की श्रेणीवार जानकारी संलग्न निर्धारित है और इसको तैयार कर तत्काल संचालनालय को भेजें। मतलब तत्काल मंगाया गया है, तत्काल मंगाया गया है, इसमें निसंदेह है। तो तत्काल का मतलब आप समझ रहे हैं कि यहाँ अगर तत्काल आएगा तो सारी चीज़ें तत्काल होंगी। तो मुख्यमंत्री जी हर विभाग की समीक्षा बैठक कर रहे हैं फिर से, और हर विभाग में सारी चीज़ें आपको धीरे-धीरे मेरे द्वारा आपको बताती जाए, बता दी जाएगी। फिलहाल देखिए यहाँ पे टोटल प्रथम श्रेणी, द्वितीय श्रेणी, तृतीय श्रेणी के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे चतुर्थ श्रेणी भी है और आरक्षित वा, आरक्षण वाइज भी है, बताया मंगाया गया है। और ये जो भर्तियाँ हैं आप सभी को ये बताना चाहूँगा कि करीबन बताया गया है, अगर हम चतुर्थ श्रेणी के पदों को हटा दें और मात्र द्वितीय तृतीय श्रेणी की बात करें, खासकर तृतीय श्रेणी के पदों का, तो अगर तृतीय श्रेणी में लगभग 200 से अधिक पद है पूरे नगरीय निकाय में, अलग-अलग। अब नगरीय निकाय में आप सभी जानते हैं नगर निगम का आता है, नग, जो स्वच्छता निरीक्षक का वैकेंसी आती है, राजस्व निरीक्षक की वैकेंसी आती है, लेखापाल की वैकेंसी आती है, सहायक ग्रेड तीन की वैकेंसी आती है, डेटा, डेटा एंट्री ऑपरेटर की वैकेंसी आती है। तो कहीं ना कहीं सारी वैकेंसियाँ आए, आएंगी। आप लोग बस अपनी तैयारी पर फोकस करिएगा। तो आज का पूरा वीडियो यहीं तक। आशा करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो आप इस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।